TrueHsscMedia YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, एक महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आप सभी के लिए लेकर आया हूँ। जानकारी क्या है ये जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और यदि आपने अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे। तो लीजिए शुरू करते हैं अपने आज की वीडियो। तो बच्चों के मन में एक डाउट आया है, वो ये आया है कि अब जो पाँच नंबर हैं वो केवल cet में ही जुड़ेंगे, केवल cet में ही ऐड होंगे। तो ये पूरा माजरा क्या है मैं आपको समझा देता हूँ। ये जो खबर है इसमें देख के बच्चों के मन में यह है, यहाँ पर देखो अब, अब कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट में ही जुड़ेंगे जो सामाजिक आर्थिक मानदंड के पाँच अंक। तो इससे बच्चों के मन में ये अब देखो cet के तहत, cet के तहत एक तो ग्रुप सी है और एक ग्रुप डी है। तो कई बच्चों के दिमाग में ये आया है कि भाई अब हम जो cet में के जो पाँच नंबर हैं वो पहले टेस्ट में हो जाएँगे, आगे नहीं जुड़ेंगे। ऐसा नहीं है। अब इसको ध्यान से समझो एक बार। ग्रुप सी के लिए आप देखो, ग्रुप सी के लिए एक पहला पेपर होगा, उसमें भी आज आपके पाँच नंबर जुड़ेंगे। इसके बाद यहाँ से तीन गुना जो आगे बुलाए जाएँगे, फिर एक टेस्ट होगा, उसमें भी पाँच नंबर जुड़ेंगे, ये आपने ध्यान रखना है। लेकिन ग्रुप डी में जो पहला पेपर होगा उसमें पाँच नंबर जुड़ेंगे, लेकिन आगे तो इसका कोई टेस्ट है ही नहीं, सीधी ज्वाइनिंग है, इसका आगे कोई टेस्ट नहीं है। यदि इसका आगे टेस्ट होता तब इसके पाँच नंबर जुड़ते हैं, लेकिन इसमें आगे टेस्ट ही नहीं है। तो ये बच्चों के मन में कंफ्यूजन है। दोबारा फिर बता देता हूं मैं, ग्रुप डी में ही नहीं जुड़ेंगे आगे, क्योंकि ग्रुप डी में एक शुरू में ही एक पेपर है, उसमें पाँच नंबर जुड़ जाएँगे, आगे पेपर ही नहीं है तो जुड़ेंगे कैसे। तो इसीलिए कहा गया है सिर्फ कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट में जुड़ेंगे। लेकिन जो ग्रुप सी है उसमें तो पहले पेपर में भी जुड़ेंगे, आगे पेपर है इसलिए उसमें भी जुड़ेंगे। तो ये कंफ्यूजन है। और अब कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट में ही जुड़ेंगे, इससे ज़्यादा कंफ्यूज होने, होने की ज़रूरत नहीं है। ग्रुप डी में सिर्फ cet में जुड़ेंगे क्योंकि आगे उसका पेपर ही नहीं है। सी में पहले में भी दोनों में भी दोनों जगह जुड़ेंगे। तो यही एक जानकारी आप सभी को देनी थी, क्योंकि कई बच्चों के कमेंट आए थे, कंफ्यूजन था। जानकारी कैसे लगी कमेंट करके बता सकते हैं। अपना प्यार और सपोर्ट इस तरीके से बनाए रखिएगा। Thanks for watching, thank you.